हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पालक पनीर की रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने ये एक गड्डी पालक ले लिया है। इसके मोटे मोटे डंठल तोड़कर मैंने अलग कर लिए हैं और इसे अच्छे से दो से तीन पानी से धो लिया है ताकि इसकी सारी मिट्टी निकल जाए और इसे मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया है। दो टुकड़े किए हैं मैंने इसके। देखिए इस तरह से इन्हें मोटा मोटा काट लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई ली है मैंने, इसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और इसे मोटा मोटा काट लिया है, इसे तेल में डाल देते हैं। इसी के साथ मैंने ये पाँच से सात लहसुन की कलियाँ ली हैं, इन्हें भी ऐसे ही तेल में डाल देंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। प्याज और लहसुन हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को मोटा मोटा काट लिया है, इन्हें भी इसमें डाल देंगे और इन्हें भी अच्छी तरह से भून लेंगे। हमारे प्याज, लहसुन और टमाटर अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब जो हमने पालक मोटी मोटी काट के रखी है, उसे भी इसमें डाल देंगे। इसे आपस में इस तरह से मिला लेंगे और इसे एक मिनट तक पकने देंगे। पालक को पकते हुए हमारा एक मिनट हो चुका है। ये देखिए, पालक हमारी पक चुकी है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने पर मिक्सी जार में डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, मैंने इस पालक को पीस लिया है। इसी के साथ मैंने थोड़ी सी हरे धनिया की पत्ती डाली थी और उन्हें भी पीस लिया है। तो चलिए बना लेते हैं। कढ़ाई में डालेंगे हम तीन से चार चम्मच सरसों का तेल, आधा चम्मच जीरा, दो तेज पत्ते, एक टुकड़ा दालचीनी का। जीरे को अच्छे से भुनने देंगे। जीरा हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार, एक चम्मच धनिया पाउडर और मसालों को अच्छे से भून लेंगे।
मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे पिसी हुई पालक और मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। बर्तन में हमारी थोड़ी सी पालक लगी थी, उसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे हम और उसे भी इसी में मिला लेंगे। मैंने 200 ग्राम पा मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है और इसे इस तरह से पीसेस में काट लिया है। इसे भी हम पालक में डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम इसे ढक कर लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पका लेंगे। इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं। ये हमारे पालक पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम गैस को ऑफ़ कर लेते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारी पालक पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगी हो तो एक लाइक का बटन दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।